ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस एक्ट, या इन शॉर्ट जो नाम चलता है that is ESI act. Class शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की ज़रूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, वहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। तो शुरू करते हैं ऑक्यूपेशनल हेल्थ का अगला topic, that is employee state insurance act या ESI act. फिर सबसे पहली चीज़ कि ये कब आया था, तो 1948 में आया था। ये ये किसके तहत आया था? सोशल सिक्योरिटी और हेल्थ इंश्योरेंस प्रोवाइड कर सके इंडिया के इंडस्ट्रियल वर्कर्स को, उसके लिए। तो इसीलिए इसका लोगो ज़रूर याद रखना, इसका लोगो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और इसमें आप पढ़ सकते हो कि सोशल सिक्योरिटी वर्ड यूज़ किया गया है, तो ये वर्ड आपको एमसीक्यू में आ सकता है, तो याद रखना। और स्पॉट्स में तो आपको ये लोगो कई बार रख दिया जाता है, तो ESI का लोगो याद रखना। अब इसमें होता क्या है, इसमें ना जो लोग होते हैं, अब कौन लोग होंगे वो हम बताएंगे, वो इंडस्ट्रियल वर्कर्स या फैक्ट्री वर्कर्स जो होते हैं, अलग-अलग तरह के वर्कर्स, वो अपने आप को रजिस्टर कराते हैं एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस कॉरपोरेशन में, अपने आप को रजिस्टर कराते हैं। फिर कुछ पैसे कटवाते हैं हर महीने अपनी सैलरी से, करीब 0.75% अपनी सैलरी से कटवाते हैं, ये भी हम देखेंगे आगे। और उसके बाद उनको अलग-अलग तरह के बेनिफिट्स भी दिए जाते हैं, that is cash benefits और मेडिकल बेनिफिट। कैश बेनिफिट का मतलब ऐसा नहीं पैसा दिया जाता है, एक्चुअली कोई बीमारी हो जाए या प्रेग्नेंट हो जाए बंदी या किसी की डेथ हो जाए तो ना, बीमार हो जाए या प्रेग्नेंट हो जाए, इन सब सिचुएशन में उनको सैलरी भी दी जाती है करीब 70 से 80% और उनकी छुट्टियों पे भी उनको सैलरी दी जाती है, that is cash benefit. और मेडिकल बेनिफिट में तो आ, इनके खुद के हॉस्पिटल्स होते हैं, डिस्पेंसरीज होती हैं, मोबाइल वैन्स होती हैं, वहाँ के थ्रू उनको मेडिकल केयर प्रोवाइड की जाती है, वो भी हम देखेंगे। तो वही लिखा हुआ है कि कैश और मेडिकल बेनिफिट्स दिए जाते हैं एम्प्लॉयज़ को। ये वो एम्प्लॉयज़ हैं, इंडस्ट्रियल एम्प्लॉयज़, जिन्होंने अपने आप को रजिस्टर किया है ESI में और पैसे कटवाए हैं during sickness, maternity and occupational injury. अब ना कवरेज, कवरेज का मतलब कौन-कौन लोग या कौन-कौन से वर्कर्स इसमें अपने आप को रजिस्टर करा सकते हैं और इसके अंदर कवर होते हैं। पहले तो बहुत अलग-अलग था कि फैक्ट वो रखा हुआ था कि सिनेमा, शॉपकीपर्स, सब अलग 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 अलग, लेकिन वो सब हटा दो। याद रखो कि 6 सितंबर 2016 से इन्होंने जो एक्ट लाया उसके तहत इन्होंने कहा कि भाई 21,000 पर मंथ या उससे कम, अप टू लिखा है, ये नहीं बोलना कि 21,000 से ज़्यादा, 21,000 से ज़्यादा कमा रहा तो उसको काहे को इन सब चीज़ों की ज़रूरत होगी, उसने तो अपना खुद का इंश्योरेंस इंश्योरेंस सब करा के रखा होगा। 21,000 या उससे कम कमाने वाले लोग अपने आप को इसमें रजिस्टर करा सकते हैं और फिर इसके अलग अलग बेनिफिट्स का फ़ायदा उठा सकते हैं। वो हम देखेंगे कौन से बेनिफिट्स हैं। अब ना ये तो हमने देख लिया कि किनको कवर करता है, किनको कवर नहीं करता है या किस किस को एक्सक्लूड करता है। तो ये लगभग सभी फैक्ट्रीज को इंक्लूड करता है एक्सेप्ट वो लोग जो माइंस में काम करते हैं, वो लोग जो डिफेंस में काम करते हैं, वो लोग जो रेलवेज में काम करते हैं। क्या होता है ना, इनको देखोगे तो इनका अपने ही अलग हॉस्पिटल होते हैं, रेलवे वालों के, डिफेंस वालों के, माइंस वालों के, तो इनका अलग सिस्टम चलता है, वहाँ हमको घुसने की ज़रूरत नहीं है। तो एम डी आर याद रखना, ये M D R stand for mines, defence और रेलवेज, इनको एक्सक्लूड किया गया है ESI Act से। उसके अलावा ज़्यादातर स्टेट और यूनियन टेरिटरीज में तो ये काम करता है और वहाँ के वर्कर्स भी अपने आप को इसके अंदर रजिस्टर करा सकते हैं, एक्सेप्ट कुछ हैं, that is Manipur, Sikkim, Arunachal Pradesh, Mizoram, Delhi, Chandigarh, ये सारे। तो इसको याद करने का तरीका, आ, भाई मार्वल और डीसी कॉमिक्स तो सभी देखते होंगे। अब डीसी कॉमिक्स में अगर कोई पूछे क्या, तो भाई किसी को याद आएगी कैट वुमेन, किसी को याद आएगी वंडर वुमेन, किसी को याद आएगा भाई कि सुपर वुमेन का शो भी चलता है। तो डीसी की जो वुमेन है, that is DC की जो मैम्स हैं, वो सभी इसके अंदर आती हैं। D stand for Delhi, C stand for Chandigarh. Delhi और चंडीगढ़ की मैम्स तो अलग ही हैं। उसके बाद फिर डीसी मैम्स के बाद M for Manipur, A for Arunachal Pradesh, M for Mizoram and S for Sikkim. तो डीसी मैम्स से आप याद कर सकते हो कि कौन-कौन से स्टेट और यूनियन टेरिटरीज इससे बाहर हैं। तो ये छः आपको नाम याद रखने हैं, ओके। उसके बाद आता है इसका ESI Act का ना पूरा का पूरा एक एडमिनिस्ट्रेशन है। तो वो एडमिनिस्ट्रेशन किसके तहत बना होता है? पहले तो पूरा का पूरा एक ESI कॉरपोरेशन है, ESIC जिसको कहते हैं हम। उसके बाद इसका चेयरमैन कौन है? तो ये है यूनियन मिनिस्टर ऑफ लेबर। यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस कॉरपोरेशन किस मिनिस्ट्री के तहत, ministry of labour and employment. तो बट ऑब्वियस सी बात है कि चेयरमैन कौन होगा, यूनियन मिनिस्टर ऑफ लेबर। तो ये याद रखना, इस पे एमसीक्यू आता है लेबर पे, सेंट्रल गवर्नमेंट में यूनियन मिनिस्टर ऑफ लेबर जो है वो चेयरमैन है। उसके नीचे फिर चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर में डायरेक्टर जनरल होते हैं, उनको असिस्ट करने के लिए तीन मुख्य तरह के कमिश्नर होते हैं। अब मैंने क्या कहा था इसमें ना, एक तरह का ये हेल्थ इंश्योरेंस है, ये कहा था, याद है। उसके बाद मैंने कहा था कैश बेनिफिट मिलते हैं, मेडिकल बेनिफिट मिलते हैं, तो बस वही तीन लोगों को यहाँ पे रख दो। तो हेल्थ इंश्योरेंस वाला है तो इंश्योरेंस कमिश्नर रख दो, मेडिकल बेनिफिट है तो मेडिकल कमिश्नर रख दो, कैश बेनिफिट्स हैं तो फाइनेंशियल कमिश्नर रख दो, खत्म। तो ये तीन कमिश्नर इनको असिस्ट करने के लिए हैं, insurance commissioner, medical commissioner and financial commissioner. उसके अलावा इसका हेड ऑफिस तो भैया सेंट्रल गवर्नमेंट का है, union minister of labour chairman है, तो दिल्ली होगा और कहाँ होगा, ठीक है। तो ये तो हो गया, आपने थोड़ा सा इसका एडमिनिस्ट्रेशन देख लिया कि भाई क्या-क्या होता है, corporation, union minister of labour, director general, तीन कमिश्नर, हेड ऑफिस दिल्ली में।
अब आता है कौन कौन सी फैसिलिटीज़ दी जाती हैं। तो ना फैक्ट्रीज, क्योंकि भाई फैक्ट्री में काम करने वाले वर्कर ही इसके अंदर ज़्यादातर अपने आप को रजिस्टर कराते हैं, तो फैक्ट्री को इंस्पेक्ट करने के लिए इसके पास इंस्पेक्शन ऑफिसर होते हैं। उसके अलावा ESI को अपनी मेडिकल सर्विसेज देने के लिए इसके पास डिस्पेंसरीज होती हैं, क्लिनिक्स होती हैं, हॉस्पिटल्स होती हैं। तो आप अलग-अलग देख सकते हो, जैसे कि ये डिस्पेंसरी के का एक एग्जांपल दिया हुआ है, हॉस्पिटल का एग्जांपल दिया हुआ है। तो इस तरह की डिस्पेंसरीज और हॉस्पिटल ESI के अलग ही चलते हैं। इनफैक्ट इसके तो मेडिकल कॉलेजेस भी हैं। उसके बाद सुपर स्पेशलिटी सर्विसेज के लिए ना ज़्यादातर जगह ये टाई अप करता है बड़े, उस जगह पे बड़े मेडिकल इंस्टीट्यूट्स जो हैं उनसे टाई अप कर लेता है। तो अगर इनमें रजिस्टर किए हुए किसी बंदे को सुपर स्पेशलिस्ट की ज़रूरत है ना, तो वो अब जिनसे टाई अप है उनके पास भेज देता है कि भाई देख लो इसको, पैसा हम देंगे। ओके, तो ये हो गया कुछ मेडिकल फैसिलिटीज़ जो प्रोवाइड करते हैं, कहाँ से प्रोवाइड करते हैं। फिर आता है फाइनेंस। भाई फाइनेंस बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। फाइनेंस मतलब कि फाइनेंस कैसे, पैसा कहाँ से आ रहा है इनके पास सारा। तो इसमें याद रखना दोनों लोग कंट्रीब्यूट करते हैं। एम्प्लॉयर मतलब मालिक जो है उस फैक्ट्री का या उस इंडस्ट्री का, और एम्प्लॉय यानी काम करने वाला जो मजदूर है वो भी कंट्रीब्यूट करता है। अब ज़्यादा कंट्रीब्यूट कौन करेगा? ज़्यादा कंट्रीब्यूट तो भैया मालिक करेगा। तो वो अपनी टोटल सैलरी या टोटल इनकम जितनी है उसकी, उसका 3.25% कंट्रीब्यूट करता है। और एम्प्लॉय जो है बहुत ही कम, that is 0.75% अपनी सैलरी का कंट्रीब्यूट करता है। तो एम्प्लॉयर 3.75 और एम्प्लॉय 0.75, ठीक। तो याद रखना जो मजदूर है वो कम करेगा तो सिर्फ 0.75% और बाकी 3.25% एम्प्लॉयर करेगा। ओके, उसके बाद अगली चीज़ होती है कि जो मेडिकल केयर प्रोवाइड की जाती है ESI के हॉस्पिटल्स में और ESI के द्वारा, उसकी जो टोटल कॉस्ट होती है उसका सिक्स is to seven प्रतिशत जो होता है वो ESI कॉरपोरेशन ही वहन करता है। बाकी का वन इज टू सेवन जो होता है ना वो स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट मिलके करती है। अब ये जो वन इज टू सेवन है ना, ये जो वन है इसका भी सिर्फ वन इज टू एट जो है वो स्टेट गवर्नमेंट करती है और बाकी सेवन इज टू एट जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट करती है। याद रखना, क्यों? क्योंकि याद है हमने यहाँ पे देखा भी था कि ये सेंट्रल गवर्नमेंट के तहत है, ESI जो है वो सेंट्रल इंस्टीट्यूट होता है तो सेंट्रल गवर्नमेंट के तहत है, तो ज़्यादातर खर्चा भी जो होगा इसका सेंट्रल गवर्नमेंट। देखो फिर से बताता हूँ, जो मेडिकल का खर्चा है उसका वन इस टू सेवन और सिक्स इस टू सेवन, ऐसे दो हिस्सों में होता है। तो सिक्स इस टू सेवन खर्चा जो है वो तो ESIC करेगा, वन इस टू सेवन जो है वो करेगी गवर्नमेंट। अब ये गवर्नमेंट में से भी ये जो एक हिस्सा है ना, इसका भी वन इस टू एट जो है वो स्टेट गवर्नमेंट करेगी और सेवन इस टू एट जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट करेगी। समझ गए? तो ऐसे याद रखना क्योंकि इनके हर पॉइंट्स पे क्वेश्चन आए हैं। एम्प्लॉय कितना, एम्प्लॉयर कितना, ESI कॉरपोरेशन कितना और सेंट्रल गवर्नमेंट कितना, स्टेट गवर्नमेंट कितना। ठीक, तो इतना पूरा याद रखना। तो हमने क्या क्या देख लिया ESI में कि भाई कब आया था, क्या होता है, किस तरह के बेनिफिट दिए जाते हैं। उसके बाद पहली हेडिंग हमने पढ़ी थी कि भाई इसका कवरेज मतलब कि कौन-कौन लोग इंक्लूडेड हैं और कौन-कौन लोग इंक्लूडेड नहीं हैं। फिर हमने देखा था इसका पूरा का पूरा एडमिनिस्ट्रेशन। फिर हमने देखा था कि मेडिकल फैसिलिटीज़ कहाँ के थ्रू दी जाती हैं। फिर और इंपॉर्टेंट चीज़ देखी, that is finance. Finance कौन कैसे करता है, तो एम्प्लॉयर कितना, एम्प्लॉय कितना और गवर्नमेंट कितना, ESIC कितना। अब आता है इंपॉर्टेंट बेनिफिट्स। बेनिफिट्स दोनों को मिलता है। क्यों भैया? एम्प्लॉयर पैसे दे रहा है तो उसको भी बेनिफिट मिलेगा और मेन बेनिफिट तो एम्प्लॉय को मिलता है। तो एम्प्लॉयर को क्या-क्या बेनिफिट मिलता है पहले तो ये जान लेते हैं, क्योंकि एम्प्लॉय के तो बहुत सारे हैं और सबसे इंपॉर्टेंट वही है, तो आखिरी में पढ़ेंगे। एम्प्लॉयर ने अपना 3.25% पैसा कटवाया है तो उसको ना बहुत सारी चीज़ों में फ़ायदा मिलता है। जैसे कि अब ना वर्कमैन कंपनसेशन एक्ट से वो बाहर हो गया। पहले नहीं पुरानी पिक्चरों में देखते थे मजदूर हड़ताल पे चले गए कि हमको कंपनसेशन चाहिए है, फलाना ढिकाना, चोट लग गई, मालिक हमको पैसा दो, वो सब कुछ अब मालिक नहीं देगा, वो सब ESI देगा, क्योंकि भैया हमने भी कटाया, तुमने भी कटाया, अब ESI का कटेगा। ठीक है, तो एम्प्लॉयर बोलता है कि हम नहीं, अब ESI देगा तुमको पैसा। तो एम्प्लॉयर जो है वर्कमैन कंपनसेशन एक्ट से बाहर हो गया, ये अच्छी चीज़ हो गई। अब ESI के तहत उन लोगों को कंपनसेशन मिलता है। Second is maternity benefit act से भी अब एम्प्लॉयर जो है वो बाहर हो गया है। अब मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट या मैटरनिटी बेनिफिट्स भी जो होते हैं वो ESI देता है वर्कर्स को, तो उससे भी बाहर हो गया। मेडिकल अलाउंस से भी वो बाहर हो गया, मतलब कि कई बार ऐसा होता था ना कि बीमार हो जाते थे वर्कर्स तो काम पे नहीं आ पाते थे, प्लस उनका जो पूरा मेडिकल बिल है वो एम्प्लॉयर को या मालिक को देना होता था, अब नहीं देगा। क्यों? क्योंकि उसको जो देना था ना वो था ये 3.25% जो उसने ESI को अपनी पूरी कमाई का दे दिया है। अब ESI ही इसका पूरा मेडिकल अलाउंस वगैरह सब कुछ करेगी, तो इससे भी बाहर। और सबसे सही चीज़ जो होती है ना, that is income tax में बहुत सारी उसको छूट मिल जाती है एम्प्लॉयर को। तो ना ये याद रखना एम्प्लॉयर के बेनिफिट्स, क्योंकि ना आप एम्प्लॉय के तो हर कोई एम्प्लॉय के वो सात बेनिफिट याद रखता है, एम्प्लॉयर के नहीं रखते हैं, तो ये एम्प्लॉयर के याद रखना ये भूल जाते हैं। ठीक, तो workman compensation act, maternity act, medical allowance और इनकम टैक्स, इन सबसे रिबेट मिल जाती है। एक question actually workman compensation act पे मुझे मिला था कि 1992 में कौन सी डिजीज इसके अंदर इंक्लूड की गई थी, तो anthrax was included under workman compensation act. एक एमसीक्यू मिला था तो वो डाल दिया। अब आता है भाई सबसे इंपॉर्टेंट जो ESI का कोर है वो है बेनिफिट्स ऑफ एम्प्लॉयज़। एम्प्लॉयज़ मतलब मजदूरों को क्या फ़ायदा मिल रहा है। एक तो वो गरीब गरीब है, उसके बाद भी तुमने देखा ना वो अपनी पूरी कमाई का पॉइंट सेवन फाइव परसेंट, भाई उनके लिए गरीबों के लिए तो ये भी बहुत होता है, तो पॉइंट सेवन फाइव परसेंट कटवा रहा है, तो उससे फ़ायदा क्या मिलेगा? बहुत सारे फ़ायदे मिलते हैं। तो ना सात बेनिफिट, एटलीस्ट ये सात बेनिफिट के नाम याद रखना। पहला होता है मेडिकल बेनिफिट। मेडिकल बेनिफिट में सारी अस्पताल से रिलेटेड सुविधाएं उनको दी जाती हैं। सिकनेस बेनिफिट, सिकनेस बेनिफिट में उनको नब्बे दिन की, इक्यानवे दिन की छुट्टी भी मिलती है और करीब सत्तर प्रतिशत उनकी सैलरी भी दी जाती है, मतलब छुट्टी पे भी है और सैलरी भी मिलेगी। मैटरनिटी बेनिफिट भी मिलता है कि अगर बंदी जो वर्कर है वो प्रेग्नेंट हो गई है तो उसको छुट्टी भी मिलती है और पगार भी मिलती है। डिसेबलमेंट बेनिफिट कि अगर भाई काम करते वक्त कोई चोट वोट लग गई तो जब तक डिसेबिलिटी है, यानी टेम्प्रेरी डिसेबिलिटी या परमानेंट डिसेबिलिटी डिपेंड्स, तो तब तक उनको वो छुट्टी भी मिलेगी और सैलरी भी मिलेगी। डिपेंडेंट बेनिफिट भी होता है कि भाई अगर मृत्यु हो जाती है तो उस पर डिपेंडेंट जो बच्चे हैं वो आ, उनको 18 साल की उम्र तक सैलरी भी, I mean पैसे भी मिलेंगे और उनको काम पे भी नहीं आना पड़ेगा, क्योंकि अगर काम करने वाले इंसान की मृत्यु हो जाती है तो। फ्यूनरल एक्सपेंसेस होता है कि अगर मृत्यु हो जाती है तो भाई उनका खर्चा वर्चा भी वहन करना है तो फ्यूनरल एक्सपेंसेस भी उनको दिया जाता है। उसके अलावा रिहेबिलिटेशन अलाउंस में होता है ना सिर्फ वो बल्कि उनकी फैमिली को भी काफ़ी कुछ मेडिकल केयर दी जाती है। तो इसको हम अच्छे से देखेंगे ये सातों बेनिफिट्स को, पर पहले तो ये सात नाम याद रखने हैं। और ना आप ये सातों नाम ना भूल जाते हो, पता नहीं क्यों भूल जाते हो। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, याद रखना। वाइवा के लिए तो भयानक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि मेरा वाइवा तो ESI पे ख़त्म हुआ था। जो अंडर ग्रेजुएट का वाइवा था वो ESI से शुरू होकर ESI पे ख़त्म हुआ था। इतना इजी टॉपिक है मगर उतना ही इंपॉर्टेंट। और ये सात बेनिफिट के नाम अगर भूल गए ना तो भैया कुछ क्वेश्चन होते हैं जो आपको फेल करा सकते हैं, उसमें से ये एक है कि ये सात बेनिफिट के नाम तो आपको होने चाहिए याद, वरना तो भैया लग जाने हैं। तो कैसे करेंगे याद, ठीक है? तो हम ना एक स्टोरी याद करते हैं। स्टोरी में क्या हुआ? स्टोरी में हुआ क्या कि पहले तो एक लड़का और लड़की, इन दोनों मेडिकल कॉलेज में आ गए। भाई मेडिकल कॉलेज में एडमिशन हो गया, बड़ी खुशी खुशी दोनों जन मेडिकल कॉलेज में आए, लड़का लड़की मेडिकल कॉलेज में आए। फिर अब आए हैं तो एक चीज़ तो करेंगे, पढ़ाई लिखाई तो बाद में करेंगे। सबसे पहले तो इनको प्यार का बुखार चढ़ेगा, तो दोनों को प्यार का बुखार चढ़ गया।
अब थोड़ा सा ना उनको ज़्यादा ही बुखार चढ़ गया था तो लड़की हो गई प्रेग्नेंट। अब लड़की प्रेग्नेंट हो गई ये देख के भाई लड़के की तो लग गई, क्योंकि अब लड़का तो हो गया ना डिसेबल, अब तो ज़िंदगी में उसके कुछ नहीं रखा, अब क्या करेगा, अब तो प्रेग्नेंट को संभालना है फिर बच्चे को संभालना है, तो लड़का तो डिसेबल हो गया कि भाई अब मैं और कुछ नहीं कर सकता। और जो लड़की थी अब मम्मी बन के वो भी डिपेंडेंट हो गई कि तुम ही संभालो मुझे और मेरे बच्चे को, तुम ही ने प्रेग्नेंट किया है, तो जो लड़की है मम्मी बन के वो डिपेंडेंट हो गई लड़के पे। तो इन सब चक्करों में हुआ क्या, जवानी में ही दोनों लड़के लड़कियों का फ्यूनरल हो गया, दोनों की जवानी का फ्यूनरल हो गया, जवानी तो ख़त्म हो गई वहीं दोनों की, ठीक। अब इन दोनों को किस चीज़ की ज़रूरत है, इन दोनों को ज़रूरत है रिहेबिलिटेशन की। तो ये हो गई आपकी पूरी की पूरी कहानी कि लड़का लड़की मेडिकल कॉलेज में आए, लड़का लड़की को प्यार का बुखार चढ़ा, ज़्यादा प्यार हो गया तो प्रेग्नेंट हो गई, प्रेग्नेंट हो गई तो लड़का पापा बन के डिसेबल हो गया और लड़की मम्मी बन के डिपेंडेंट हो गई, दोनों की जवानी का फ्यूनरल हो गया, दोनों को रिहेबिलिटेशन की ज़रूरत है। इससे हमारे सात बेनिफिट कैसे याद हुए? तो सबसे पहला क्या किया था, लड़का लड़की in medical college, medical college से क्या हुआ, मेडिकल बेनिफिट। प्यार का बुखार चढ़ा तो बुखार से क्या हुआ, सिकनेस, सिकनेस बेनिफिट। लड़की प्रेग्नेंट हो गई, प्रेग्नेंट हो गई से क्या हुआ, मैटरनिटी बेनिफिट। लड़का पापा बन के क्या हो गया, डिसेबल, डिसेबल से क्या हो गया, डिसेबलमेंट बेनिफिट। लड़की मम्मी बन के क्या हो गई, लड़के पे डिपेंडेंट हो गई, डिपेंडेंट से क्या हुआ, डिपेंडेंट बेनिफिट। लड़के लड़की का जवानी का, लड़के लड़की की जवानी का फ्यूनरल हो गया, फ्यूनरल से क्या होगा, फ्यूनरल एक्सपेंसेस। और अब लड़के लड़की को रिहेबिलिटेशन की ज़रूरत है, तो रिहेबिलिटेशन से क्या हो गया, रिहेबिलिटेशन अलाउंस। समझ गए? ऐसे याद रखोगे तो हमेशा याद रहेगा। कहानी के तौर पे लड़का लड़की मेडिकल कॉलेज में आए, दोनों को प्यार का बुखार चढ़ा, लड़की प्रेग्नेंट हो गई, लड़का बाप बन के डिसेबल, लड़की माँ बन के डिपेंडेंट, दोनों की जवानी का फ्यूनरल, दोनों को ज़रूरत है रिहेबिलिटेशन की। याद रहेगा ये सात बेनिफिट याद रखना, स्टार क्वेश्चन है, इस पे सवाल पूछते ही पूछते हैं, वाइवा में भी, थ्योरी में भी, हर जगह, ठीक। तो ये तो हो गए हमारे सात बेनिफिट। अब इनको हम अलग-अलग देखते हैं कि एक्चुअली इनमें होता क्या है। सबसे पहला भाई मेडिकल बेनिफिट। मेडिकल बेनिफिट में ना फुल मेडिकल केयर दी जाती है। एक अस्पताल में जितनी मेडिकल वाली चीज़ें देख सकते हो सारी दी जाती हैं। इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसमें कैश बेनिफिट नहीं दिया जाता है।
इसमें ना मेडिकल केयर प्रोवाइड मेडिकल बेनिफिट के थ्रू सिर्फ मेडिकल केयर, मेडिकल केयर यानी कि एक अस्पताल में जितनी चीज़ें होती हैं ना सब उनको प्रोवाइड की जाती हैं free of cost, that is OPD services, in patient treatment यानी कि भर्ती करने की प्रक्रिया भी होती है, दवाइयाँ मुफ्त में दी जाती हैं, स्पेशलिस्ट सर्विसेज दी जाती हैं, पैथ और रेडियोलॉजिकल लैब भी इनको प्रोवाइड की जाती है, वहाँ के इन्वेस्टिगेशन फ्री होते हैं, एएनसी पीएनसी केयर दी जाती है, बच्चे को और प्रेग्नेंट लेडी को इम्यूनाइजेशन सर्विसेज दी जाती है, एम्बुलेंस सर्विसेज, जितनी भी चीज़ें तुम एक अस्पताल में सोच सकते हो वो सारी सर्विसेज उनको फ्री ऑफ कॉस्ट दी जाती है, पैसे को छोड़ के। पैसे वाला बेनिफिट नहीं है इसमें, ये एक एक्सेप्शन है, यहाँ याद रखना, मेडिकल बेनिफिट में कैश बेनिफिट नहीं होता, ठीक। तो ये तो हमने देख ली, पर अगला सवाल हमारे जहन में आता है कि ये जो सुविधाएं हैं ये कैसे प्रोवाइड की जाएंगी, क्या है ESI के पास। तो ESI ना ये सारी सर्विसेज दो तरह से प्रोवाइड करता है, या तो डायरेक्ट पैटर्न या तो इनडायरेक्ट पैटर्न। पहले डायरेक्ट पैटर्न देख ले। डायरेक्ट पैटर्न का मतलब क्या है? डायरेक्ट पैटर्न का मतलब है ESI के खुद के ही अस्पताल होंगे जहां से वो directly medical care services provide की जा रही है। तो ये अस्पताल खोलने के क्राइटेरिया क्या होते हैं? पहला कि अगर उस जगह पे हज़ार या उससे ज़्यादा लोगों ने अपने आप को रजिस्टर कराया हुआ है ESI में, तो उस जगह पे ESI अपनी खुद की डिस्पेंसरी या अस्पताल खोलता है। अस्पताल या डिस्पेंसरी उस जगह पे ESI खोलता है और उस जगह पे वो फुल टाइम डॉक्टर रखेगा, ठीक है। हज़ार या उससे ज़्यादा है, जैसे कि अगर उज्जैन की बात करें तो उज्जैन में भी हज़ार से ज़्यादा वर्कर्स हैं जिन्होंने ESI में अपने आप को रजिस्टर कराया हुआ है, तो यहाँ पे भी अलग से ESI अस्पताल है, psm वालों की विजिट भी लगती है वहाँ पे, psm के जो बच्चे होते हैं, ठीक। अब अगर कम है, हज़ार से कम, देखो अगर 800-900 होंगे तो फिर 900 900 के तो हज़ार के पास रख सकते। अगर 750 से भी कम है ना तो ठीक है, ESI डिस्पेंसरी तो खोलेंगे, लेकिन पार्ट टाइम ESI डिस्पेंसरीज होंगी, ठीक है। तो पार्ट टाइम ESI डिस्पेंसरीज वहाँ पे आप खोल सकते हो। मगर अगर ऐसी जगह है जहाँ पे ना बहुत कम लोग हैं और स्कैटर्ड हैं, दूर दूर, मतलब ऐसे जैसे ट्राइबल एरियाज होते हैं, हिली एरियाज होते हैं, वहाँ पे दूर दूर लोग रहते हैं और बहुत कम अमाउंट में रहते हैं, तो वहाँ पे ना अस्पताल या डिस्पेंसरी खोलने की ज़रूरत नहीं है। वहाँ पे ESI वाले क्या करते हैं, ESI वाले अपनी मोबाइल डिस्पेंसरी खोलते हैं। तो ESI वाले अपनी मोबाइल वैन लेते हैं और उन जगहों पे जाते हैं और अगर उनको सर्विसेज की ज़रूरत है तो वहाँ पे मेडिकल केयर सर्विसेज प्रोवाइड की जाती है मोबाइल डिस्पेंसरी के द्वारा, ठीक। तो ये तो हो गया डायरेक्ट पैटर्न कि भैया डायरेक्टली अपना अस्पताल, डिस्पेंसरी या मोबाइल डिस्पेंसरी खोल दी। इनडायरेक्ट पैटर्न क्या होता है? इनडायरेक्ट पैटर्न में एक बहुत इंपॉर्टेंट शब्द और वाइवा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट पैनल सिस्टम बनाते हैं ये लोग। अब इनने बोला कि यार हमको अस्पताल नहीं खोलना, तो हम क्या करेंगे? तो यहाँ पे ना ESI वालों का वो ऑफिस है, इन्होंने क्या किया, अपना अस्पताल नहीं खोला। इनको पता है इनके पास बहुत सारे वर्कर्स जो हैं उन्होंने अपने आप को रजिस्टर कराया हुआ है यहाँ पे, ठीक है। तो अब ये क्या करते हैं, ये जाते हैं एक अस्पताल में ऑर्थो वालों से टाई अप कर लिया, दूसरा उन्होंने मेडिसिन वालों से टाई अप कर लिया, सर्जरी वालों से टाई अप कर लिया, ओबीजी वालों से टाई अप कर लिया। अब अगर इनके पास कोई ओबीजी का पेशेंट आता है तो ये इनको बोलते हैं भाई साहब इसके पास जाओ। इनके पास अगर मेडिसिन का पेशेंट आता है तो मेडिसिन वाले के पास भेज देते हैं, सर्जरी वाला आता है तो सर्जरी वाले के पास भेज देते हैं, अगर ऑर्थो वाला आता है तो ऑर्थो वाले के पास भेज देते हैं। तो इन्होंने अपनी एक पैनल बना ली। तो एक शहर में इन्होंने अपनी एक पैनल बना ली जहाँ पे अलग-अलग डिपार्टमेंट वालों को उन्होंने रख लिया, उनके साथ कांटेक्ट कर लिया। और अगर इनके पास कोई बंदा आता है, उनको बोलता है भाई ऑर्थो वाले की ज़रूरत है तो उसके पास भेज दो, अगर उनको लगता है ओबीजी की ज़रूरत है इसको तो ओबीजी का जो भी इनका पैनल में है उसके पास भेज दो। तो समझ गए, पैनल सिस्टम में ये अलग-अलग स्पेशलिटीज़ के अपने पैनल बना लेते हैं। फिर जो इनका वर्कर होता है देखते हैं कि भाई इसको किस डॉक्टर की ज़रूरत है, उस पैनल वाले के पास भेज देते हैं। ख़त्म बात। That is your panel system, जो कि आपसे वाइवा में पूछा जाता है। और एक इंपॉर्टेंट चीज़, पैनल सिस्टम किसके तहत आता है, इनडायरेक्ट पैटर्न, ये याद रखना, एमसीक्यू आ सकता है। उसके अलावा ये तो हो गए स्पेशलिस्ट वाले। अगर सिंपल चाहिए आपको तो आरएमपी आपके पास हैं, एमबीबीएस वाले रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर उस शहर में बहुत सारे होंगे, उनको ये as an insurance medical officer की डेजिग्नेशन दे देते हैं। तो अगर सिंपल, अ, बीमारी वाले हैं जो कि एमबीबीएस भी ठीक कर सकता है तो वो अपने पैनल से बाहर इंश्योरेंस मेडिकल ऑफिसर के पास भेज देते हैं कि भाई तुम इनके पास चले जाओ, सर्दी खांसी बुखार ये सब कुछ वो ठीक कर देंगे। तो ये पूरा है मेडिकल केयर प्रोवाइड करने का इनका पैटर्न। डायरेक्ट पैटर्न, अपने खुद के अस्पताल खोल दो। इनडायरेक्ट पैटर्न, अपने खुद के स्पेशलिस्ट को पैनल बना लो, वहाँ भेजो, या फिर आर एम पीज रख, आर एम पीज से कॉन्टैक्ट कर लो और वहाँ पे भेजो। समझ गए? Direct pattern, indirect pattern. Medical care में उसके अलावा भी बहुत सी फैसिलिटीज़ दी जाती हैं, जैसे कि डेंचर्स या चश्मे या hearing aids, artificial limb, walking calipers, ये सब कुछ भी as a medical care provide की जाती है। तो ये तो हो गई आपकी पूरी की पूरी मेडिकल बेनिफिट। सबसे पहला बेनिफिट कौन सा था? मेडिकल बेनिफिट, तो ये हो गया। सेकंड नंबर पे आता है सिकनेस बेनिफिट। सिकनेस बेनिफिट में क्या फ़ायदा होता है वो तो बाद में डिसाइड करेंगे। पहले याद है इनका एक इंश्योरेंस मेडिकल ऑफिसर था, तो इनका जो इंश्योरेंस मेडिकल ऑफिसर होता है ना, ये चेक करता है कि भाई ये जो वर्कर है बोल रहा है मैं बीमार पड़ गया हूँ, ये बीमार है भी कि नहीं। जब इंश्योरेंस मेडिकल ऑफिसर सर्टिफाई कर देता है कि हाँ भाई ये बीमार है, जब इंश्योरेंस मेडिकल ऑफिसर ने सर्टिफाई कर दिया कि ये बीमार है, तब उस वर्कर को करीब 3 महीने या 91 डेज की छुट्टी मिलती है और इस छुट्टी में उसको उसकी 70% सैलरी भी मिलती है। शर्त सिर्फ एक है कि इंश्योरेंस मेडिकल ऑफिसर उसको सर्टिफाई करे। समझ गए? तो सिकनेस बेनिफिट क्या होता है? सिकनेस बेनिफिट में उसको 91, अगर इंश्योरेंस मेडिकल ऑफिसर ने सर्टिफाई कर दिया है कि हाँ भाई ये सही में बीमार है, तो उसको 91 डेज की छुट्टी मिलेगी और 70% तक उसको सैलरी दी जाएगी।
ये तो हो गया सिकनेस बेनिफिट। इसके आगे का भी एक रूप है, that is extended sickness benefit. Extended का मतलब क्या समझ में आ रहा है? एक्सटेंडेड का मतलब कुछ बढ़ाया होगा, तो क्या बढ़ाया है? एक्सटेंडेड में वो जो 91 डेज था उसको दो साल कर दिया, वो तो 70% सैलरी थी उसको 80% सैलरी कर दिया, यानी कि दोनों चीज़ आपने एक्सटेंड कर दी। तो वो जो 91 डेज था उसकी जगह दो साल हो गया, जो 70% सैलरी थी उसको 80% सैलरी एक्सटेंड कर दी। तो एक्सटेंडेड सिकनेस बेनिफिट, पर यह ऐसे हवा में नहीं मिल जाएगा। इसके लिए दो शर्तें हैं। वो दो शर्तें क्या हैं? पहली तो कि वो जो आ, बंदा है वो एटलीस्ट दो साल से काम कर रहा हो, मतलब एटलीस्ट दो साल से उसने वो जो कंट्रीब्यूशन था ना 0.75% वर्कर का कंट्रीब्यूशन, वो उसने एटलीस्ट दिया है, यानी दो साल से वो काम कर रहा है, ठीक है। और सेकंड और मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि ऐसी कोई हवा में कोई बीमारी हो जाए उस पर उसका एक्सटेंडेड सिकनेस बेनिफिट नहीं मिलेगा। इन लोगों ने ऐसी चौंतीस बीमारियाँ एनलिस्टेड की हैं जिनमें से अगर आपको कोई बीमारी है तभी आपको एक्सटेंडेड सिकनेस बेनिफिट मिल सकता है। अब ये चौंतीस बीमारियों के नाम देखो, तुमको याद करना हो तो कर लो। मैंने आज तक तो मैंने यूजी में, पीजी में और एज अ फैकल्टी का भी नहीं देखा कि तुमसे इन बीमारियों के नाम पूछ रहे हैं। फिर भी अगर करना है तो किताबों में दिया हुआ है, उनको उन चौंतीस बीमारियों को दस भागों में विभाजित किया गया है। अलग अलग सिस्टम है, सी एन एस वाला हो गया, आर एस हो गया, जी I T हो गया, सी वी एस हो गया और ऑर्थो वाला हो गया, उसके अलावा साइकेट्री वाला हो गया, उसके अलावा मेलिग्नेंसी अलग है, मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स अलग हैं और अदर्स में अलग आता है। और इनके अंदर भी, इनके अलावा भी और भी बीमारियां हैं, उनको भी आप कर सकते हो। मैंने तो नहीं देखा कि किसी ने आज तक अलग से पूछा। इनफैक्ट मैं हटाना चाहता था इस इतने पॉइंट्स को अपने नोट से, पर फिर वो रहता है ना कि भाई चौंतीस बीमारियां हैं तो कोई आइडिया तो हो जाए कौन सी हैं, तो वो इस तरह की बहुत सारी बीमारियां हैं, ठीक है। करना हो याद तो करो, बाकी आपकी श्रद्धा पे निर्भर करता है। मैं बोलूँगा भाई एटलीस्ट दो चीज़ याद रखना कि अगर उसको एक्सटेंडेड सिकनेस बेनिफिट चाहिए है तो उसने दो साल तक कंटिन्यूस काम किया हुआ होना चाहिए और इन चौंतीस बीमारियों में से एक, तो ये नंबर जरूर याद रखना, चौंतीस बीमारियां, थर्टी फोर डिजीजेस, ठीक। अब ये ना एक्सटेंडेड सिकनेस बेनिफिट के अलावा एक और चीज़ होती है, that is enhanced sickness benefit. Enhanced sickness benefit में क्या होता है, अगर जो वर्कर है वो वेसेक्टोमी कराता है या जो वर्कर है बंदी वो ट्यूबेक्टोमी कराती है, तो उनको अगर वेसेक्टोमी कराई है तो सात दिन की छुट्टी बंदे को मिलती है और ट्यूबेक्टोमी कराई है तो बंदी को चौदह दिन की छुट्टी मिलती है और फुल वेजेस के साथ, मतलब कि पूरी सैलरी के साथ सात दिन की बंदे को, और अगर बंदी ने वैसे ट्यूबेक्टोमी कराई है तो चौदह दिन की छुट्टी पूरी सैलरी के साथ मिलती है। That is enhanced sickness benefit. इसमें कुछ चीज़ें हैं जो कंफ्यूजन कराती हैं और जो हम भूल जाते हैं। पहला, भाई जो कंफ्यूजन होते हैं एक जैसे शब्दों में वो है एक्सटेंडेड सिकनेस बेनिफिट और दूसरा है एनहेंस्ड सिकनेस बेनिफिट। इनमें कंफ्यूजन होता है कि हम एक्सटेंडेड की जगह एनहेंस्ड का कर देते हैं, एनहेंस्ड की जगह एक्सटेंडेड का कर देते हैं। तो एनहेंस्ड को कैसे याद रखेंगे? एक्स, पहले तो एक्सटेंडेड का देख लो। भाई एक्सटेंडेड का मतलब क्या होता है? एक्सटेंडेड का मतलब होता है एक्सटेंड कर दिया, एक्सटेंड कर दिया यानी कि बढ़ा दिया, बढ़ा दिया यानी कि 91 डेज की जगह दो साल कर दिया, 70% की जगह 80% कर दिया, तो ये है एक्सटेंडेड सिकनेस बेनिफिट। अब इन्हेंस्ड को कैसे याद करेंगे कि भाई ये ट्यूबेक्टोमी वैसेक्टोमी से रिलेटेड है, तो यहाँ पे देखो ये एच ए एन सी आ रहा है, एच ए एन सी, ये क्या है? हंस। हंस देखा है, दो हंसों का जोड़ा होता है। तो यहाँ ना ये जो दो हंसों का जोड़ा है ना, इन लोगों को और ज़्यादा हंस पैदा करने नहीं देने हैं, और इसीलिए इन हंसों की या तो वैसेक्टोमी करा दो या तो ट्यूबेक्टोमी करा दो। तो हंसों के जोड़ों को और हंस पैदा मत करने दो, या तो वैसेक्टोमी करा दो या तो ट्यूबेक्टोमी करा दो। तो ऐसे आप याद कर सकते हो कि भाई ये जो हंस है, हंस को और ज़्यादा और ज़्यादा हंस मत बनाने दो, तो या तो हंसा जो है उसकी वैसेक्टोमी कर दो, हंसी जो है उसकी ट्यूबेक्टोमी कर दो, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका, ऐसे याद कर सकते हो कि इन्हेंस्ड वैसेक्टोमी और ट्यूबेक्टोमी। एक और चीज़ याद रखने की होती है कि वैसेक्टोमी में कितने दिन और ट्यूबेक्टोमी में कितने दिन की छुट्टी मिलती है, इसमें भी पंगा है। इसको कैसे याद करेंगे? तो पहले तो आप ये याद कर सकते हो कि भाई ये जो सात है इसको अगर आप टेढ़ा कर दो तो वी बन जाएगा, तो वी से हो जाएगा आपका वैसेक्टोमी। सिंपल, ये जो सात है इसको टेढ़ा कर दो तो वी बन जाएगा, वी is for vasectomy, ऐसे याद कर सकते हो। दूसरी तरीका कि भाई अगर आप वैसेक्टोमी में याद करो तो एस ई आ रहा है, S E stand for S E V E N seven, तो सेवन वैसेक्टोमी में सात दिन, ऐसे भी याद कर सकते हो। उसके बाद आता है fourteen days, that is for tubectomy, तो ये क्या है आपका F O U R T E N fourteen. तो एफ से क्या होता है? एफ से होता है फीमेल, तो फीमेल वाली चीज जब कराओगे तो फोर्टीन डेज के लिए दोगे, तो फीमेल की क्या कराते हैं हम? ट्यूबेक्टोमी कराते हैं। तो ऐसे भी आप याद कर सकते हो कि वैसेक्टोमी को कितने दिन और ट्यूबेक्टोमी को कितने दिन। एनहेंस्ड में वैसेक्टोमी ट्यूबेक्टोमी, एक्सटेंडेड में नाइन्टी वन डेज का दो साल और सत्तर प्रतिशत का अस्सी प्रतिशत। तो ऐसे आप याद कर सकते हो extended enhanced under sickness benefit, ठीक है।
उसके बाद आता है, ये तो आपका सेकंड बेनिफिट हो गया, that is sickness benefit. बस ये दो बड़े बड़े थे, उसके बाद तो तीसरा मैटरनिटी बस बड़ा है, उसके बाद सब छोटे छोटे हैं। अब आता है मैटरनिटी बेनिफिट। मान लो कि बंदी प्रेग्नेंट हो गई, अब क्या? पहली चीज, उसको जितने दिन की छुट्टी उसको मिलेगी पूरी सैलरी उसको दी जाएगी, पहली चीज तो याद रखना, ठीक। अब आ, कितनी दिन की छुट्टी मिलती है? तो करीब 24 हफ्तों की या 6 महीने। 24 हफ्ते 6 महीने कैसे हुए? एक महीने में अप्रॉक्स 4 वीक होते हैं, तो अगर आप बात करो 24 वीक की तो ये करीब 6 महीने होते हैं, ठीक। तो 24 हफ्ते या 6 महीनों की छुट्टी मिलती है। कब? कंफाइनमेंट, कंफाइनमेंट मतलब डिलीवरी के लिए। और इसके साथ साथ हर डिलीवरी के लिए उसको करीब पाँच हज़ार रुपये भी दिए जाते हैं। तो ये तो हो गया कि भाई आ, करीब चौबीस हफ्ते की छुट्टी या छः महीने की छुट्टी मिलती है डिलीवरी के लिए। तो डिलीवरी के लिए आपको चौबीस महीने की छुट्टी मिली। अब इन केस अगर ड्यूरिंग प्रेगनेंसी या कुछ पंगे अंगे हो जाएं और मिसकैरिएज या एमटीपी कराना पड़े, मिसकैरिएज हो जाए या एमटीपी कराना पड़े, तो ये चौबीस हफ्ते की जगह आपको छब्बीस हफ्ते की छुट्टी कर दी गई है, ठीक। तो वो चौबीस हफ्ते तो ठीक, लेकिन कुछ पंगे अंगे हो गए, मिसकैरेज हो गया या एमटीपी कराना पड़ा, तो चौबीस में दो हफ्ते और जोड़ दिए, that is छब्बीस हफ्ते। अब ये तो हो गया। अब ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, प्रेगनेंसी की वजह से या डिलीवरी की वजह से या फिर बच्चे की प्रीमेच्योर डेथ हो जाए उसकी वजह से अगर माँ बीमार पड़ जाती है तो उसको चार हफ्ते की छुट्टी और दी जा सकती है। तो आपको पूछा जाएगा कि प्रेगनेंसी, कन्फाइनमेंट या प्रीमेच्योर डेथ की वजह से अगर कोई बीमारी हो जाती है माँ को तो कितने दिन की छुट्टी अंदर मैटरनिटी बेनिफिट, तो वो है करीब चार हफ्ते की छुट्टी, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका मैटरनिटी बेनिफिट में चौबीस हफ्ते डिलीवरी, छब्बीस हफ्ते मिसकैरिएज एमटीपी, चार हफ्ते अगर प्रेगनेंसी, कन्फाइनमेंट, प्रीमेच्योर डेथ से सिकनेस है, ठीक। अब ना कुछ अमेंडमेंट हुए थे मैटरनिटी एक्ट के तहत, वो भी हम देख लेते हैं यहाँ पे। पहली चीज़ तो, पहले तो इंश्योर्ड वुमेन बस वही होती थी, भैया प्रेग्नेंट हुई तभी इंश्योर्ड। अब इन्होंने क्या कर दिया कि अगर कोई सरोगेसी से मदर बनती है, तो अगर कोई सरोगेट मदर है तब भी उसको इंक्लूड किया जाएगा मैटरनिटी बेनिफिट के लिए, या अगर कोई वुमेन अडॉप्ट कर रही है बच्चे को, शर्त सिर्फ इतनी है कि वो बच्चा जो है तीन महीना या उससे छोटा होना चाहिए, तो भी उसको मैटरनिटी बेनिफिट के तहत फ़ायदा मिलेगा और मैटरनिटी एक्ट के तहत वो आएगी, ठीक है। तो ये दो चीज़ें याद रखना कि जो नई चीज़ चेंज हुई है कि सरोगेसी को भी इंक्लूड कर दिया इन्होंने और अडॉप्शन को भी इंक्लूड कर दिया। बस अडॉप्शन ये नहीं कि पच्चीस तीस साल का लड़का तुमने गोद ले लिया और छुट्टी ले ली, नहीं दादा, आ, तीन महीने या उससे छोटे का बच्चा अगर लिया है तब आपको छुट्टी मिलेगी। अगला सवाल, कितनी छुट्टी मिलेगी? तो ये जो अडॉप्ट किया है बंदी ने या सरोगेसी से बनी है तो उनको करीब बारह हफ्तों की छुट्टी मिलेगी। कब से?
जब से बच्चा उनके हाथ में आया है तब से, ठीक है। तो 12 हफ्ते की छुट्टी अगर अडॉप्ट किया है या कमेंसिंग मदर है तो 12 हफ्ते की छुट्टी, तो ये ऐसा याद रखना, 12 हफ्ते अडॉप्ट या कमेंसिंग मदर है तो। कैसे याद करोगे, ये है आपका 12, तो एक का हो गया ए that is adopter, adoption, और ये जो दो है इसको उल्टा कर दोगे तो सी हो जाएगा, that is commencing mother, या फिर इसी को आप उल्टा कर, ये जो दो है इसी को आप ऐसा कर दोगे तो उल्टा एस बन जाएगा, that is surrogacy. तो उससे भी आप याद रख सकते हो, एक और दो, एक से हो जाएगा आपका एडॉप्शन, दो, दो का आप उल्टा कर दो एस, सरोगेसी या कमेंसिंग, तो ऐसे याद कर सकते हो। उसके बाद हो जाएगा एक और, इसमें एक पेज फंसा कि भाई अगर इंश्योर्ड वुमेन है मगर उसके दो से ज़्यादा बच्चे हैं, मतलब कि सरकार की पॉलिसी के खिलाफ जा रही है, उन्होंने तो कहा था दो बस, इन्होंने तो दो से ज़्यादा कर रहे हैं, तो ना इनको पूरी छुट्टी नहीं देंगे। सरकार बोली भैया दो के बाद तुमको तो स्टेरिलाइजेशन करा लेना था, तुमने तो नहीं कराया, तो हम भी तुमको पूरी छुट्टी नहीं देंगे। तो उन्होंने क्या कहा, हम 26 हफ्ते की नहीं, तुमको बस 12 हफ्ते की छुट्टी मिलेगी, उसमें से भी डिलीवरी के पहले सिर्फ 6 हफ्ते की मिलेगी। तो ये कुछ शर्तें रख दी गई, इसीलिए भैया दो ही अच्छे बच्चे, दो ही अच्छे। तो इंश्योर्ड वुमेन दो या उससे ज़्यादा अगर हैं तो आपको 12 हफ्ते की छुट्टी मिलेगी बस, और उसमें से भी बस 6 हफ्ते डिलीवरी के पहले छुट्टी मिलेगी। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको मैटरनिटी बेनिफिट के तहत पता होनी चाहिए। 24 हफ्ते 6 महीने, 26 हफ्ते 4 हफ्ते। और उसके बाद इंश्योर्ड वुमेन में आपने सरोगेसी भी आ गई है, अडॉप्शन भी आ गया है। सरोगेसी अडॉप्शन वाले को 12 हफ्ते बस हैं, अगर दो से ज़्यादा बच्चे हैं तो भी 12 हफ्ते ही छुट्टी मिलेगी। ठीक, ये तो हो गया आपका मैटरनिटी बेनिफिट। फिर छोटे-छोटे बाकी चार तो छोटे-छोटे हैं। पहला आता है डिसेबलमेंट बेनिफिट। डिसेबलमेंट बेनिफिट में अब डिसेबिलिटी जो होती है ना वो दो तरह की हो सकती है, एक टेम्प्रेरी और एक परमानेंट। तो अगर उसको काम करते वक्त टेम्प्रेरी डिसेबिलिटी हुई है तो जब तक उसकी डिसेबिलिटी ठीक नहीं हो जाती तब तक वो 90% सैलरी के साथ छुट्टी पे रहेगा। वहीं अगर उसको परमानेंट डिसेबिलिटी हो गई है काम करते वक्त तो उसको 90% सैलरी मिलेगी लाइफ टाइम पेंशन के तौर पे। ठीक, तो ये आपने पढ़ लिया डिसेबलमेंट बेनिफिट। सिंपल, टेम्परेरी है तो जब तक रिकवर नहीं हो जाता, परमानेंट है तो लाइफ टाइम पेंशन देनी पड़ेगी। आपके, आपकी मशीनरीज या आपके ऑक्यूपेशन की वजह से बंदा अपना परमानेंट डिसेबलमेंट हुआ है। ठीक, अब आता है डिपेंडेंट बेनिफिट। डिपेंडेंट बेनिफिट क्या होता है, अगर किसी बंदे की काम की वजह से इंजरी हो जाती है और उसमें उसकी डेथ हो जाती है काम करते वक्त, याद रखना भाई छत से कूद गया तब उसको डिपेंडेंट बेनिफिट नहीं मिलेगा, या भाई दारू पी के कुएं में गिर गया तब उसको डिपेंडेंट बेनिफिट नहीं मिलेगा। अगर एम्प्लॉयमेंट इंजरी है तब उसको डिपेंडेंट बेनिफिट मिलेगा। अभी डिपेंडेंट बेनिफिट क्या होता है, जो भी उस पर डिपेंडेंट हैं, यानी कि ज़्यादातर जो बच्चे होते हैं, बच्चे जो काम करने वाले पे डिपेंडेंट थे, उनको 90% तक उसकी सैलरी मिलेगी जो माता या पिता की डेथ हो गई है। कब तक मिलेगी? जब तक वो 18 साल के नहीं हो जाते। ठीक, तो बेटा या बेटी उनको 18 साल तक नब्बे प्रतिशत तक सैलरी मिलेगी अगर माता या पिता में से किसी एक की एम्प्लॉयमेंट इंजरी के तहत डेथ हो जाती है तब। और हालांकि ये पहले होता था, आजकल तो 18 से पहले शादी नहीं होती ज़्यादातर। तो ये अगर आप 18 से पहले बंदी की शादी करा देते हो, वो तो वैसे ही कानूनन अपराध है, फिर भी अगर होती है तो भी आपको ये डिपेंडेंट बेनिफिट नहीं मिलेगा। ठीक, तो ये तो हो गया आपका डिपेंडेंट बेनिफिट कि अगर माता या पिता जो कि एम्प्लॉयमेंट इंजरी की वजह से किसी की डेथ हो जाती है तो बच्चों को 90% तक सैलरी मिलेगी 18 साल की उम्र तक। 18 साल के बाद भैया खुद की जॉब करो और कमाओ। ओके, उसके बाद आता है फ्यूनरल एक्सपेंसेस। फिर वही है कि अगर एम्प्लॉयमेंट एम्प्लॉय की एम्प्लॉय की अगर मृत्यु हो जाती है तो उसको ESI लगभग पंद्रह हज़ार रुपये देता है उसकी फैमिली को कि भाई फ्यूनरल करा दीजिएगा इन पैसों से। उसके अलावा रिहेबिलिटेशन अलाउंस में एक फालतू की चीज़ है कि दस रुपये मंथली पेमेंट मिलती है, ये सब तो ठीक है इंश्योर्ड पर्सन के लिए। जो फ़ायदे वाली चीज़ है वो ये है कि मेडिकल ट्रीटमेंट ना सिर्फ उसको बल्कि उसकी फैमिली मेम्बर्स को भी मिलता रहेगा। ये रिहेबिलिटेशन के बेनिफिट है जो कि अच्छी चीज़ है। ठीक, तो ये हो गए आपके सात बेनिफिट। सात बेनिफिट में पहला याद रखना कि मेडिकल बेनिफिट सबसे इंपॉर्टेंट है, उसके बाद सेकंड सबसे इंपॉर्टेंट है सिकनेस बेनिफिट और थर्ड मैटरनिटी। ये तीन बड़े बड़े हैं, बाकी चार छोटे छोटे हैं, डिसेबलमेंट, डिपेंडेंट, फ्यूनरल और रिहेबिलिटेशन। ओके, अब ना छोटी छोटी सी चीज़ें हैं, that is एक है rajivgandhishramikkalyanyojna. ये क्या होती है? rajivgandhishramikkalyanyojna जो होती है ना, इसके तहत जो वर्कर्स हैं उनको अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस दिया जाता है। मतलब कि अगर उन किसी कारणवश उनका काम छूट गया है, वो कारण क्या है, जिस फैक्ट्री में वो काम करते थे वो फैक्ट्री अगर किन्हीं कारणवश बंद हो गई है तो उनको अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस दिया जाएगा। मगर यहाँ भी दो शर्तें रखी गई हैं। ये दो शर्तें कौन सी हैं? पहली कि उन्होंने एटलीस्ट पाँच साल तक अपना वो जो 0.75% का कंट्रीब्यूशन है वो किया हो, और दूसरा कि एटलीस्ट सॉरी पहला कि पाँच साल तक कंट्रीब्यूशन किया हो, और दूसरा कि ये पैसा जो है सिर्फ और सिर्फ दो साल तक ही मिलेगा, उसके बाद ये पैसा नहीं मिलेगा। समझ गए? तो दो चीज, तीन चीज याद रखनी है। राजीव गांधी श्रमिक कल्याण, श्रमिक यानी क्या होता है? श्रमिक यानी मजदूर, मजदूर यानी वर्कर। तो उनके कल्याण के लिए rajivgandhishramikkalyanyojna शुरू हुई थी। उसके तहत क्या कहा गया है, किन्हीं कारणवश अगर फैक्ट्री बंद हो जाती है और उनमें काम करने वाले मजदूर अनएम्प्लॉयड हो जाते हैं तो उनको ESI स्कीम के तहत अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस मिलेगा। शर्त सिर्फ इतनी है कि उन्होंने पाँच साल तक अपना कंट्रीब्यूशन दिया हो काम करते हुए।
कब तक ये पैसा मिलेगा? अब ज़िंदगी भर तो मिलेगा नहीं भैया, दो साल तक हम देंगे, दो साल में जॉब आप ढूंढ लो, वरना फिर अनएम्प्लॉयड ही रहो और अलाउंस भी नहीं मिलेगा। तो दो साल तक उनको ये अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस मिलता है। ठीक, ये तो हो गया rajivgandhishramikkalyanyojna. उसके बाद आता है E S I C two point O, that is health reform agenda E S I C का जो था, उसमें दो चीज़ें बहुत अच्छी शुरू की गई हैं। एक तो ऑनलाइन रिकॉर्ड्स की अवेलेबिलिटी करा दी कि ये जितने भी जो ESI में रजिस्टर है ना, उनके सारे रिकॉर्ड्स इलेक्ट्रॉनिकली अवेलेबल हैं ऑनलाइन, तो उससे आप अलग-अलग जगहों पे भी इनको मॉनिटर कर सकते हो। सेकंड बहुत अच्छी चीज़ जो उन्होंने शुरू की ना, कि स्पेशल ओपीडी शुरू कर दी सीनियर सिटीजन्स और डिफरेंटली या स्पेशली एबल्ड पर्सन्स के लिए। तो ये दो चीज़ें E S I two, E S I C two point O ने शुरू की है सीनियर सिटीजन्स के लिए स्पेशल ओपीडी और स्पेशली एबल्ड या डिफरेंशियली एबल्ड पर्सन्स के लिए भी स्पेशल ओपीडी शुरू की है। तो ये दो अच्छी चीज़ें शुरू हुई थी। अब ना एक और चीज़ इसके तहत ESIC के तहत आती है, that is abhiyanindradhanush. abhiyanindradhanush, इसमें कंफ्यूज नहीं होना, ये दो, दो शब्द आपको मिलते जुलते psm में मिलेंगे, एक मिलेगा अभियान और एक मिलेगा मिशन। इन दोनों के ही आगे लगा हुआ है इंद्रधनुष, तो दोनों के ही मतलब सात रंगों से हैं, लेकिन दोनों ही अलग हैं। मिशन इंद्रधनुष जो है वो किससे रिलेटेड है? मिशन इंद्रधनुष जो है वो इम्यूनाइजेशन से रिलेटेड है, जबकि abhiyanindradhanush जो है ना वो किससे रिलेटेड है? abhiyanindradhanush के तहत जो ESI के हॉस्पिटल्स हैं, ESI के जो हॉस्पिटल्स हैं ना, उनमें कई लोगों ने कंप्लेन की कि भाई बेडशीट चेंज नहीं होती है, गंदी रहती है। तो इन्होंने क्या किया कि पता रहे कि बेडशीट रोज चेंज हो रही है, इन्होंने abhiyanindradhanush शुरू किया ESI हॉस्पिटल में। और ESI हॉस्पिटल के इन, abhiyanindradhanush के तहत इनने क्या कहा, हफ्ते के सात दिन जो होते हैं उन सात दिनों में इंद्रधनुष के सात कलर की बेडशीट्स बिछाई जाएंगी। मतलब कि संडे को वायलेट कलर की, मंडे को इंडिगो कलर की, ट्यूसडे को ब्लू कलर की, ऐसी वेडनेसडे को ग्रीन कलर की, थर्सडे को येलो कलर की, फ्राइडे को ऑरेंज कलर की और सैटरडे को रेड कलर की, फिर वापस संडे को वायलेट कलर की। तो ऐसा उन्होंने abhiyanindradhanush शुरू किया और abhiyanindradhanush के तहत बेडशीट्स आपको हर हफ्ते अलग-अलग कलर की, जो इंद्रधनुष के सात कलर होते हैं उस कलर की बेडशीट्स लगानी है। तो ये ESI कॉर्पोरेशन ने abhiyanindradhanush शुरू किया था। अब कंफ्यूजन जो होता है ना वो होता है मिशन इंद्रधनुष और abhiyanindradhanush में। तो मिशन इंद्रधनुष और abhiyanindradhanush कैसे याद करेंगे कि एक बेडशीट वाला है और एक इम्यूनाइजेशन वाला है। तो बी फॉर बेडशीट, तो बी फॉर बेडशीट किसमें आ रहा है? बी फॉर बेडशीट आ रहा है abhiyanindradhanush में। तो आप याद रखोगे बी फॉर बेडशीट abhiyanindradhanush में, यानी कि सात अलग-अलग दिन अलग-अलग कलर के बेडशीट्स बिछाने हैं ESI के तहत। और आई फॉर इम्यूनाइजेशन, तो दो बार आई किसमें आ रहा है? दो बार आई जो आ रहा है वो आ रहा है मिशन में, तो मिशन इंद्रधनुष जो है वो इम्यूनाइजेशन के लिए है। तो ऐसे भी आप याद कर सकते हो, abhiyanindradhanush और मिशन इंद्रधनुष को डिफ्रेंशिएट कर सकते हो। ठीक, तो इतनी चीजें आपको ESI Act में पता होनी चाहिए। अगर मैं बात करूं सवाल की, तो भाई साहब ये तो स्टार क्वेश्चन है, इस पे तो ना आपको लॉन्ग क्वेश्चन भी आ सकता है, शॉर्ट नोट भी आता है। शॉर्ट नोट तो आते ही आता है, मैं आपको बता रहा हूँ, या तो सेशनल में फंसेगा, या तो पीयू में फंसेगा, या तो यूज में फंसेगा, और कहीं नहीं फंसाना तो प्री पीजी में आपको फंस जाएगा। ESI पे तो सवाल आपको आना ही है। ठीक है, तो स्टार क्वेश्चन है तो पढ़ लेना, long question, short note. In fact very short note में आ जाता है कि भाई इन्यूमरेट कर दो, अ, बेनिफिट्स ऑफ एम्प्लॉय या बेनिफिट ऑफ एम्प्लॉयर। तो हर तरह का क्वेश्चन आ सकता है, पाँच नंबर, तीन नंबर, दो नंबर, बहुत ही बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैंने क्या बताया, मेरा अंडर ग्रेजुएट का वाइवा बहुत अच्छा गया था। क्यों? क्योंकि मेरा ESI से शुरू होके ESI पे ही खत्म हुआ, शुरू से लेके आखिरी तक एक एक चीज पूछ डाली उनने और भाई ने बता दी। तो ESI बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक, अब अगर मैं बात करूं वाइवा की, तो वाइवा में सबसे पहली चीज जो पूछी जाती है वो बोली जाती है, भाई ये बताओ कौन कौन ESI में कवर होते हैं और कौन कौन ESI में कवर नहीं होते हैं, तो याद रखना। अच्छा, ये जो लोगो है ना, स्पॉट्स में आपको एक लोगो रखे जाते हैं, तो अगर आपको ESI का लोगो रखेंगे तो ESI का लोगो आपको पहचानना आना चाहिए। ये चीज़ हटा देंगे जो लिखा हुआ है, ये दिया जलता हुआ आपको दिखा देंगे गोले के अंदर, तो ये ESI कॉर्पोरेशन का लोगो है, पता होना चाहिए स्पॉट्स के लिए। वाइवा के लिए एक और इंपॉर्टेंट चीज़, that is contribution. Contribution ना आपको एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय दोनों का कंट्रीब्यूशन पूछ लेते हैं तो पता होना चाहिए। अब ना, अ, जो होशियार एक्सटर्नल होते हैं ना, वो आपसे पूछ लेते हैं, हाँ बेटा ESI पढ़ा है ना, चलो बताओ एम्प्लॉयर के बेनिफिट। और तुम बोलते हो यार ESI में बेनिफिट पूछा है अपन सात बेनिफिट एम्प्लॉय, एम्प्लॉयर बोला है भाई साहब उसने, वो तुमसे डेढ़ सियाना है, तो इसीलिए उसने एम्प्लॉय के नहीं एम्प्लॉयर के पूछता है। तुम सियाने बनोगे वो डेढ़ सियाना बन जाएगा। तो एम्प्लॉयर के बेनिफिट बहुत पूछते हैं वाइवा में।
फिर भाई ये तो आपसे बनना ही चाहिए। मैंने क्या बोला, ये तो वो क्वेश्चन है जो आपको फेल करा सकता है कि अगर ये नहीं बना तो भाई नहीं पढ़ा भाई ने कुछ, निकलो चलो। तो ये सात बेनिफिट तो आपको याद होने चाहिए वाइवा के लिए। उसके बाद अगर मैं वाइवा की बात करूँ ना तो एक और चीज़ पूछी जाती है, that is panel system. Viva में पूछा जाता है पैनल सिस्टम समझा दो, और ये किस में आता है, डायरेक्ट पैटर्न की इनडायरेक्ट पैटर्न, तो ये आपको पता होना चाहिए। उसके बाद enhance sickness, sorry extended sickness benefit आपसे वाइवा में पूछ लिया जाता है, क्योंकि उनको पता है भाई को सिकनेस बेनिफिट तो पता होगा, 91 डेज सत्तर प्रतिशत वेज छुट्टी, अ, 91 डेज की और सत्तर प्रतिशत सैलरी, एक्सटेंडेड नहीं पता होगा, इसलिए ये वाइवा में पूछ लेते हैं, तो दो साल और अस्सी प्रतिशत, ठीक। उसके बाद वाइवा में आपसे एक चीज़ और पूछ ली जाती है, that is कि भाई abhiyanindradhanush क्या होता है। abhiyanindradhanush, अगर आपका वाइवा अच्छा जा रहा है ना तो abhiyanindradhanush पूछ लेंगे। और ना कई बार आपसे ना आपको कंफ्यूज करने के लिए वो बोलते थे, हाँ भाई इम्यूनाइजेशन पढ़ा है ना, इम्यूनाइजेशन पढ़ा है, वेरी गुड, चलो बताओ abhiyanindradhanush क्या होता है, और तुम अरे इंद्रधनुष इम्यूनाइजेशन बोल दिया, लग गए आपके। तो आप सुनो, abhiyanindradhanush कंफ्यूज करने के लिए बोलते हैं, तो अभियान वाले में आपको बेडशीट वाला बोलना है, ठीक है, और वो इम्यूनाइजेशन के तहत नहीं है, वो ESI के तहत है। एक वाइवा में ये भी पूछा जाता है कि भाई श्रमिक कल्याण योजना क्या होती है, तो श्रमिक कल्याण योजना आपको बताते आनी चाहिए कि भाई श्रमिक कल्याण योजना जो है उसमें ये ये चीजें की जाती हैं, ठीक। उसके बाद श्रमिक कल्याण योजना भी हो गई, abhiyanindradhanush भी हो गया, ये हो गए आपके वाइवा के क्वेश्चन। अब बोलते हैं अपन कि भाई एमसीक्यूज क्या आते हैं, तो जितने भी अंडरलाइन पार्ट हमारे नोट्स और स्लाइड्स में हैं वो सभी वेरियस पीजी एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए एमसीक्यूज हैं। तो एक लेटेस्ट एमसीक्यू ये आया हुआ है कि कौन-कौन लोग इसमें आ सकते हैं, तो वही इक्कीस हज़ार या उससे कम जो कमाते हैं। एक ये भी आया है कौन सी इंडस्ट्रीज इसमें नहीं है, तो माइंस, डिफेंस और रेलवेज। एक क्वेश्चन ये भी आया है कि भाई इसका चेयरमैन कौन है, तो एमसीक्यू आपको आया हुआ है, तो union minister of labour central government में। ये तो आपको स्टार क्वेश्चन है कि भाई एमसीक्यू आपको पूछे ही पूछे जाते हैं, एम्प्लॉयर कितना पैसा देता है और एम्प्लॉई कितना पैसा देता है, तो ये आपको बनना ही चाहिए, एम्प्लॉयर और एम्प्लॉई। उसके अलावा आपको एमसीक्यू ये भी पूछा जाता है कि मेडिकल एक्सपेंडिचर में गवर्नमेंट कितना देती है और ESI कितना देता है, और गवर्नमेंट में भी सेंट्रल कितना देती है और स्टेट कितना देती है। बहुत इंपॉर्टेंट है इसलिए फाइनेंसेस का। एम्प्लॉयर पे भी आपको एमसीक्यू आता है कि भाई एम्प्लॉयर के बेनिफिट ये सभी हैं, ऑल एक्सेप्ट, तो ये भी पता होना चाहिए। और एक नया क्वेश्चन जो मुझे मिला था कि 1992 में वर्कमैन कंपनसेशन एक्ट में कौन सी बीमारी जोड़ी गई थी, तो that was anthrax.
बेनिफिट्स टू एम्प्लॉयज़ तो आपको भाई साहब पूछा ही पूछा जाता है ऑल एक्सेप्ट करके, ये सभी मेडिकल बेनिफिट हैं ऑल एक्सेप्ट, या सॉरी ये सभी एम्प्लॉय के बेनिफिट हैं ऑल एक्सेप्ट, तो नाम तो आपको पता ही होने चाहिए। फिर इंडिविजुअल की बात करें तो मेडिकल बेनिफिट में आपको एमसीक्यू आया है कि फुल मेडिकल केयर दी जाती है और ये कैश बेनिफिट नहीं होता है। उसके बाद आपको पूछा गया है कि कहाँ कहाँ से मेडिकल केयर प्रोवाइड की जाती है, तो डिस्पेंसरीज से, ये भी आपको एक एमसीक्यू आया हुआ है। पैनल सिस्टम पे एक एमसीक्यू आपको आ सकता है कि ये डायरेक्ट पैटर्न है कि इनडायरेक्ट, तो ये इनडायरेक्ट पैटर्न होता है। सिकनेस बेनिफिट पे आपको एमसीक्यू आया हुआ है कि भाई कितने दिन की छुट्टी और कितनी सैलरी। और एक्सटेंडेड सिकनेस बेनिफिट पे भी आपको आया हुआ है कि 91 से कितना एक्सटेंड कर दी, तो दो साल। उसके अलावा इन्हेंस्ड सिकनेस बेनिफिट पे भी आपको एमसीक्यू आया है, किसके लिए है, तो वैसेक्टोमी या ट्यूबेक्टोमी, और उस पर भी आपको एमसीक्यू आया हुआ है कि वैसेक्टोमी तो कितने दिन और ट्यूबेक्टोमी तो कितने दिन, ठीक। उसके बाद मैटरनिटी बेनिफिट पे आपको एमसीक्यू आया हुआ है कि कितनी सैलरी, तो पूरी सैलरी दी जाती है, कब तक छुट्टी, तो छः महीने या चौबीस हफ्ते की छुट्टी आपको दी जाती है। और ये जो नए अमेंडमेंट हुए हैं ना, इनको याद कर लेना, क्योंकि इस पे आपको जो नए एमसीक्यू हैं वो आ सकते हैं। फिर ना डिसेबलमेंट बेनिफिट पे भी आया है कि आपको टेम्परेरी डिसेबलमेंट हुआ है तो कितनी सैलरी, तो नब्बे प्रतिशत रिकवरी तक, ये याद रखना। डिपेंडेंट बेनिफिट पे भी आपको एक एमसीक्यू आया हुआ है कि कितनी सैलरी, नब्बे प्रतिशत सैलरी जब तक अठारह के नहीं हो जाते। फ्यूनरल एक्सपेंसेस अब चेंज हो गए हैं, तो इसलिए इस पर एक सवाल आया था कितना हो गया है, तो करीब पाँच हज़ार रुपये फ्यूनरल के लिए दिए जाते हैं, ठीक। उसके बाद जो rajivgandhishramikkalyanyojna है, इस पे एमसीक्यू मिला तो नहीं, लेकिन आ सकता है कि कितने समय तक कंट्रीब्यूट किया हुआ होना चाहिए, कितने समय तक मिलेगा और कौन सा अलाउंस होता है, अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस। और abhiyanindradhanush पे मिला तो नहीं, लेकिन आपको एमसीक्यू आ सकता है मिशन इंद्रधनुष से कंफ्यूज कराते हुए। तो इतनी चीज़ें हैं जो आपको ESI Act या कहना चाहिए employee state insurance act में पता ही होनी चाहिए। Thank you.